यूपी में पुलिस से अब इनसाफ मांगोगे तो भरे बादार में थपड़ खा जाओगे क्योंकि यूपी पुलिस अब खुँखार हो गई है और दरोगा थपड़ बाज यकीन नहीं हो रहा तो आप अपनी आँखों से देख लीजिए हरदोई में रहने वाल एक शक्स का शव लखनव के काकोरी शेत्र में रविवार को खानपुर नहर के पास उतराता मिला सुचना पर पहुँचे परिवार ने जाच की मांग की बेटी नी सफको पिकप में ले जाकर हरदोई की डीम से मुलाकात की कोशिश की तो डीम नहीं मिले सड़क पर जाम लगाने की कोशिश की तो शहर कोतवाल संजय पांडे ने मृतक की परिजन को एक जोर का जणनाटेदार थपड़ मार दिया लड़का नाले में गिर गया और मूँ से खून निकल आया उस लड़के का दोश बस इतना था कि वो अपने मुवाइल से वीडियो बना रहा था और साहब से न्याए की गुहार लगा रहा था परिजनों का आरोप है कि पुलिस के लोग अगर आरोपियों को हिरासत में लेकर पूछ ताज कर लेते तो शायद रामेश्वर को बचाया जा सकता था हलाकि अभी तक पुलिस अपसरों की तरफ से किसी भी तरह का कोई जवाब नहीं आया है लेकिन यूपी की पुलिस जवस्था पर ये सवाल तो खड़ा ही हो रहा है कि क्या पुलिस से नयाय मांगना भी गुना हो गया है अपने शहर अपने प्रदेश की ताजा खबरों के लिए लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइब करें और हाँ पैल आइकन दबाना न भूलें क्योंकि हबर हमारी पैसला जनतंत्र का